Welcome to Dietversity. आज हम बड़े इंपॉर्टेंट टॉपिक पे बात करेंगे, how to reduce your tummy fat या और Belly Fat. तो जब भी विंटर जाती हैं तो एवरी विंटर जाने के बाद जब हमारी जैकेट्स ओपन होती हैं तो लगता है यार ये टम्मी तो इतना बढ़ चुका है, इसको कैसे रिड्यूस करना है। तो यस, इसको रिड्यूस करने के लिए सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि ये टम्मी फैट आता कहाँ से है, कौन से फूड हैं जो इसको प्रमोट करते हैं। तो उसके लिए सबसे इम्पॉर्टेंट जो इसमें चीज़ है वो है कार्बोहाइड्रेट्स। कार्बोहाइड्रेट्स हमारा जितना भी स्टेपल फूड है, स्टेपल फूड मीन्स कि जो हमारे नॉर्मल डाइट में जो हम नॉर्मली खाते हैं, मेनली तो वीट एंड राइस हमारा स्टेपल फूड है। तो जो हमारा स्टेपल फूड है वो मेनली कार्बोहाइड्रेट रिच है। तो कार्बोहाइड्रेट जब हम बहुत ज़्यादा अमाउंट में लेते हैं तो मोस्टली वो टम्मी फैट को ही बढ़ाता है। अब ऐसा नहीं है कि हम लोग कार्बोहाइड्रेट खाना बिल्कुल ही बंद कर दें, because mainly तो जो लोग अपने आप से अपना वेट रिड्यूस करते हैं वो क्या करते हैं, अपनी डाइट में से कार्बोहाइड्रेट को बिल्कुल ही डिलीट कर देते हैं। ऐसा भी नहीं कर सकते हैं, because carbohydrate हमारा मेन एनर्जी का सोर्स है। अगर हम लोग कार्बोहाइड्रेट्स बिल्कुल नहीं लेंगे तो क्या होगा कि हमारी बॉडी को एनर्जी तो मिल जाएगी, लेकिन कहाँ से मिलेगी? वो प्रोटीन से मिलेगी, फैट से मिलेगी। तो अब जब प्रोटीन हमारी एनर्जी का काम करेगा या प्रोटीन से अगर हम एनर्जी लेंगे तो हमारी टिश्यू बिल्डिंग कैसे होगी? Because protein तो वही है जो हमने लिया है। तो अगर हमने हमने उसको एनर्जी के लिए यूज़ कर लिया तो हमारे टिश्यू बिल्डिंग के लिए, अदर एक्टिविटीज़ के लिए प्रोटीन कम हो जाएगा। तो इसी के चक्कर में हमारी स्किन लूज़ हो जाएगी और बहुत सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट हो जाएँगी। तो अब सबसे पहले तो मैं आपको समझाती हूँ कि अगर आपने कार्बोहाइड्रेट्स लेने हैं तो कौन से कार्बोहाइड्रेट्स लेने हैं। हमारे पास दो तरह के मेनली कार्बोहाइड्रेट्स हैं, एक तो है simple and second is complex carbohydrates. तो जब हमारी डाइट में सिंपल कार्बोहाइड्रेट्स ज़्यादा इंक्लूड होते हैं, सिंपल कार्बोहाइड्रेट्स में क्या आता है, जितने भी रिफाइंड फॉर्म में हैं, लाइक रिफाइंड शुगर होगी, रिफाइंड फ्ला हो गया, जैसे मैदा है, तो मैदा और मैदे से बनी हुई चीज़ें जैसे कि बेकरी प्रोडक्ट्स हैं, उसमें मैक्सिमम रिफाइंड फ्ला यूज़ होता है। केक्स हो गए, पैटीज़ हो गई, बर्गर्स हो गए एंड बिस्किट्स हो गए, और जैसे रस केक हो गए, ऐसी चीज़ें हैं। हम लोग कभी पेस्ट्री खाते हैं और इसके अलावा पिज़्ज़ा है, ऐसी वाली चीज़ें, और इवन कि हमारे पास कोल्ड ड्रिंक्स हैं या अदर ड्रिंक्स जो कि शुगरी ड्रिंक्स बहुत तरह की मार्केट में अवेलेबल हैं। तो जब ऐसी चीज़ों का हम लोग इनटेक करते हैं, ये क्या करता है, हमारे ब्लड शुगर लेवल को एकदम से राइज़ कर देता है। तो क्या होता है, इंसुलिन नाम का हार्मोन हमारे पैंक्रियास से सिक्रीट होता है। क्यों? क्योंकि उसने ब्लड शुगर को यूटिलाइज़ करना है। और अब क्या होता है कि जब इंसुलिन सिक्रीट होता है उसके दो काम हैं, एक तो ब्लड शुगर को यूटिलाइज करता है सेकंड जो हमारे फैट फॉर्मेशन है उसको प्रमोट करता है। अब इंसुलिन अपना काम करना स्टार्ट कर देता है। अब क्या बात है कि जब ब्लड में इतनी सारा ग्लूकोज एकदम से आता है, एकदम से आने के बाद क्या होता है कि वो हमारा जितने भी सेल्स यूटिलाइज उसने करना होता है, एकदम से तो सारा यूटिलाइज नहीं कर सकते हैं, तो धीरे धीरे ही बॉडी ने तो यूटिलाइज करना है। तो जितना तो वो यूटिलाइज हो गया, जितना तो बॉडी की नीड है वो सारे सेल्स में पहुंच गया, और उसके बाद क्या होता है जो बचता है तो वो हमारे फैट में कन्वर्ट हो जाता है और वो यहीं पे, वो टम्मी एरिया पे ही आता है। एंड अब क्या है कि हमने उसको रिड्यूस करना है। रिड्यूस करने के लिए क्या करेंगे हम लोग, हमें तो एनर्जी तो हमें चाहिए, हमें अदर विटामिन्स मिनरल्स ये सब भी चाहिए, तो हमने ज़्यादा से ज़्यादा कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट्स को इंक्लूड करना है। अब कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट कहाँ से आते हैं? जैसे कि जितने भी फाइबर रिच फूड है उसमें वेजिटेबल्स भी हैं, हमारे फ्रूट्स भी हैं, हमारा जैसे होल ग्रेन्स हो गए, ठीक है, पल्सेस होगी, ये सब जो है हमें कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट्स देती हैं। जैसे कि हर एक फूड को हम लोग उस फॉर्म में लेके आ सकते हैं। आपने देखा होगा कि जैसे जब आप छोटे थे या मे बी पहले क्या होता था कि जो हमारी रोटी घर पे बनती थी, मतलब मैंने तो देखा है, जब हमारी रोटी घर पे बनती थी वो थोड़ा सा उसका कलर जो होता था वो डार्क पे होता था, मतलब डार्क ब्राउनिश कलर की होती थी। और लेकिन आजकल जो हमारे घर पे रोटी बनती है, है तो वो क्या होती है, एकदम से सफ़ेद होती है, वाइट होती है। और हमें लगता है कि जो वाइट रोटी है वो ज़्यादा देर तक सूखती नहीं है, उस मतलब इतनी सॉफ्ट हमें महसूस होती है, सॉफ्ट लगती है, खाने में भी ज़्यादा सॉफ्ट लगती है। बट जितनी ही वाइट है उतनी ही ज़्यादा डेंजरस है, उतने ही उसमें सिंपल कार्ब्स हैं। मीन्स जितना हम नेचर के ज़्यादा क्लोज रहेंगे, नेचुरल प्रोडक्ट्स को जितना हम सेम उसकी फॉर्म में यूज़ करेंगे, उतना ही हम लोग कॉम्प्लेक्स कार्ब्स हमारी बॉडी में ज़्यादा जाएंगे। सपोज जैसे फ्रूट्स हैं, फ्रूट्स को एज सच हम खाएंगे तो उससे ज़्यादा कार्ब्स में, मतलब कॉम्प्लेक्स कार्ब्स हमें ज़्यादा मिलेंगे, फाइबर ज़्यादा होगा, और वो फाइबर क्या करता है, हमारे ब्लड ग्लूकोज को ज़्यादा एकदम से राइज नहीं करता है। तो जितना हमारे सेल्स को चाहिए उतना वो धीरे धीरे हमारी बॉडी में आता है, धीरे धीरे सारे सेल्स में जाता है, वो सेल्स यूटिलाइज कर लेते हैं एंड उससे हमारा जो एक्स्ट्रा ग्लूकोज है वो बचता नहीं है और वो हमारे फैट में भी कन्वर्ट नहीं होता है। तो आप इतनी बात तो समझ गए हो कि अगर आपने अपना ये टम्मी फैट रिड्यूस करना है तो उसके लिए आपको मैक्सिमम अपने सिंपल कार्ब्स जो है उसको डाइट से डिलीट करना है एंड आपने कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट्स को इंक्लूड करना है, वो भी लिमिटेड अमाउंट में। आपका आटा है जो आपका घर पे पिसाता है, जो भी आप मार्केट से बाय करते हो, तो वो एकदम से मैदे की फॉर्म में नहीं होना चाहिए। जितना वो थोड़ा सा मोटा हम रखेंगे पिसा के, तो उतना ही उसमें कॉम्प्लेक्स कार्बोस कार्बोहाइड्रेट ज़्यादा आ जाएंगे, या कह लो कि फाइबर जो है वो ज़्यादा आ जाएगा। सेकेंड थिंग is कि सपोज़ जैसे वीट है तो उसको हम लोग अगर दलिया की फॉर्म में यूज़ करें तो वो उसमें जो फाइबर ज़्यादा है, स्टार्च हमें ज़्यादा मिलेगा। एंड राइस है, राइस में भी स्टार्च जो है, जैसे जो अनपॉलिश्ड राइस हैं, पार बॉइल्ड राइस हैं, अगर वाइट राइस भी सपोज़ हम लोग खाना चाहते हैं तो वाइट राइस में हम लोग वेजिटेबल्स डाल के पुलाव की फॉर्म में ले सकते हैं, उसमें दाल और वेजिटेबल्स दोनों ही डाल के खिचड़ी की फॉर्म में ले सकते हैं, उसमें न्यूट्री मिक्स कर सकते हैं। एंड उसके बाद जो जैसे चपाती है, अगर सपोज़ हम लोग प्लेन चपाती भी खाना चाहते हैं, वीट चपाती, तो उसमें हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा वेजिटेबल्स ऐड करके वैसी चपाती बना सकते हैं। ओट्स हैं, ओट्स को ज़्यादा इंक्लूड कर सकते हैं, मिलेट्स को ज़्यादा इंक्लूड कर सकते हैं। मिलेट्स में हमारी रागी है, बाजरा है, बाले है, ज्वार, सॉर्गम जिसको बोलते हैं, तो ऐसे ही कोडो मिलेट हैं, लिटिल मिलेट हैं, तो इन सबको मिलेट्स का हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा यूजेज कर सकते हैं। तो इसमें हम वीट के साथ कॉम्बिनेशन बना के भी अकॉर्डिंग टू वेदर तो वो वाला मिलेट ऐड करके वैसी चपाती बना सकते हैं। प्योर शुगर है, जैसे रिफाइंड शुगर है या कह लो कि चीनी जिसको हम लोग बोलते हैं, तो उसको हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा डाइट से डिलीट करें। तो बेसिकली आपको ये बात अब समझ लग गई होगी कि अगर हमारा सिर्फ, मैं आज सिर्फ बात कर रही हूँ ये टम्मी एरिया की या Belly Fat की बात कर रही हूँ, मैं कहीं जो हमारे आर्म्स पे है या हमारे बटक्स पे है, कहीं भी किसी भी फैट की बात नहीं कर रही हूँ। तो इसमें क्या है कि मेन रोल कार्बोहाइड्रेट्स का है, मेन रोल इंसुलिन का है एंड आपकी क्वांटिटी कितनी खाते हो उसका है। तो इसलिए अकेली एक्सरसाइज से बात नहीं बनेगी। अगर आप कहो कि हम लोग बहुत सारी एक्सरसाइज करते हैं, हम लोग रोज़ पिज़्ज़ा भी खाते हैं, हम लोग एक्सरसाइज भी करते हैं, तो उससे कुछ नहीं होने वाला। आपको अपने फूड को देखना पड़ेगा कि आपने किस चीज़ को इंक्लूड करना है, किस चीज़ को डाइट से डिलीट करना है, जिससे आप ये टब में अराउंड अपना जो फैट है उसको निकाल सको। तो ऐसे जैसे हम लोग अभी विंटर में जैसे पिन्नियाँ लोग खाते हैं तो उसमें भी लोग आटा यूज़ करते हैं मैक्सिममली, आप उसको रिप्लेस कर सकते थे, जैसे कि हमारे ड्राई फ्रूट्स वगैरह डाल के, फ्लैक्स सीड डाल के ऐसी वाली पिन्नी अगर आप बनाओगे या बेसन यूज़ करके अगर आप पिन्नी बनाते हो तो फिर उससे आपका जो है ये शुगर लेवल ज़्यादा अप नहीं होता है। तो इसलिए आपने कार्बोहाइड्रेट्स इंक्लूड भी करने हैं, बट कौन से वाले? कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट्स। जब आपको भूख लगे तभी आपने खाना खाना है, विदाउट भूख आप खाना नहीं खाओगे। जब हम लोग अपनी नीड के अकॉर्डिंग, अपनी भूख के अकॉर्डिंग खाना खाएंगे तो हमारा जो टम्मी फैट है वो गेन नहीं होगा। तो कैसा लगा मेरा वीडियो बताना ज़रूर, और हमारे वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you, have a nice day.